आप सब वो काता है दिल से मैं अरेंद्र कुमार लिविंग हैपली में स्वागत करें सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, बहुत अच्छा लगा है आप इसी तरह से मेरा साथ देते रहें, मैं और भी एई अच्छा से अच्छा बेड़ों आपको दिखांगों करें, थाने बहुत है आज आपके सामने मैं जातारी साजय कर रहा हूं जिसके तरह आपकों में पेड़ी के चरवी उते हैं, जो रहा है वोटा पाटे हैं, मुख्या कर रहा हूं अपने जीवत सहली में क्या मदलाओ रहा है, क्या मभुजर किया जाएं यह संभी पारा को बड़ा आज हमाने मुष्ट जनकारी साथे कर में जाएं यह जनकारी हमारे अनफ़ों हर्द्या और अनफ़नत हाथ पारा अगरित्र मैं आपको बिए फ़स्ट कर देगा, कि मैं आपको इन सभी तरीकों में से किसी दोरों को या पते मुताविक शुनाओ कर सकते और अपने सभी चरू देखे कि वह कैसे इन सभी तरीकों को रिस्पॉंड कर रहा है अगर पेट की चर्वी को कम करना है तो आईए आज हम जानते हैं कुछ रेली उपाए जिसे आप अवस्थ्य अजमाईए खाने पीने की अगर बात की जाएं तो खाने पीने में सबजियां, फल, सलाद और दूध जैसी चीजों का खूब सेवन करें खूब तारबूज खाएं क्योंकि यह पेट की चर्वी को कम करने में बहुत ही सटीक है हम जानते हैं कि तारबूज में पानी की मातरा ज्यादा होती है और इसे खाने से पेट ज्यादा वक्त तक भरा रहता है जिससे फाइदा यह होता है कि हमें भूख कम लगती है और खाने पर नियंतरन हो जाता है और सभाविक है जब खाना हम कम खाएंगे तो पेट की चर्वी कम हो जाएगी चर्वी और बसा बढ़ाने वाले चीजे को अपने खाने में बेकुल भी सामिल ना करें रोजाना सुबह एक गिलास गुनगुने पानी में दो से तीन चम्मच सहद और दो निम्बू का रस डाले और उसे पीएं अगर ऐसा एक से दो महीने तक ही आप किये तो काफी फर्क आपको दिखने लग जाएगा बंदगोवी ज्यादातर लोगों को बंदगोवी पसंद नहीं आती है लेकिन सायद लोग नहीं जानते कि बंदगोवी चर्वी को कम करने में काफी मददगार होता है अगर बंदगोवी की सबजी पसंद नहीं है तो इसे सलाद के रूप में रोजाना खाएं हम health drink भी बना सकते हैं health drink कई तरह के होते हैं इसमें हम चर्वी को कम करने के लिए हम बना सकते हैं 3-4 glass पानी ले और उसमें 3-4 नीमून निचोड़े 6-7 तुलसी के पत्ते डाले अब उसमें खीरे के कुछ टुकरे डाले चाहे तो एक खीरे का जूस भी उसमें मिला सकते हैं अब इस मिस्रन को रात भर के लिए एक बरतन में ढख कर रख दे सुबह उठ कर इसे पीएं रोजाना इसी तरह से फॉलो करें और फिर देखें ना कि मोटापा घटेगा बलकि चेहरे पर भी जवर दस्त निखारा जाएगा लहसुन अगर आपको बजन घटाना है तो लहसुन का सेवन प्रारंभ करें यह काफी उपयोगी है इसे रोजाना दो कलियां चवाएं और उसके उपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लें जिसमें एक निम्बू का रस्ट डला हो जीरा यह खाने में जरूर सामिल करें क्योंकि यह पेट की चर्वी घटाने में मददगार है इसके अलावा सेव, अनानास, खीरा और टमाटर वे पेट की यह तरिक्त चर्वी को कम करने में बहुत सहायक होता है आपको मालूम होगा कि यह अनानास में ब्रोमिलीन नामक एंजाइम होता है जो चर्वी को कम करने में मदद करता है सेव के अंदर फाइवर और पीटा केटोरीन होता है जो चर्वी घटाता है टमाटर में 9 Oxo वों डिये नमा के कत्व होता है, जो फ़ट को कम करने में काफि मदद करता है इसके साथ साथ करी पत्ता भी एक ऐसी चीज है, जिसके जरीये पेट की चर्वी को कम किया जा सकता है चुकि यह असानी से मिलने वाली चीज है इसलिए इसके सेवन में भी कोई परिसानी नहीं होती है रोजाना सुबह उठकर खाली पेट चार से पाँच करी पत्ते चवाएं कुछ बक्त तक यह ऐसा करें और फिर देखिए आप पेट की चर्वी से निजात पालेंगे अगला है एलुवेरा यह भी पेट की चर्वी को कम करने के लिए काफी कारगर माना गया है या तो ऐलुवेरा का जूस रोजाना पिएं या फिर ऐलुवेरा की पत्ती के अंदर का गुद्दा निकाल कर उसमें संत्रा या मौस्मी का जूस मिलाकर रोजाना पिएं कुछ ही हफ्तों में चर्वी कम होने लगेगी आप सहद का भी सेवन कर सकते हैं रोज सुबह एक गिलास गुनगुने पानी में एक या दो चम्मच सहद मिला कर पिएं ऐसा करने से आपके पेट की चर्वी स्वतह कम होने लगेगी अगला है ग्रीन टी रोजाना सुबह ग्रीन टी पिएं इससे पेट की चर्वी यानि पेली फैट कम हो जाएगा मोटापा भी कम हो जाएगा ग्रीन टी पीने के अलावा नियमित रूप से आप दही का भी सेवन कर सकते हैं जैसे काफी कारगर माना गया है रोजाना एक वक्त दही खाने से कुछी महीनों में चर्वी कम हो जाता है दरअसल दही सागी में मजूद फैट को पिगलाने में मदद करती है और इसके बज़ा से चर्वी कम हो जाती है अगला और अन्तिम है पुदिना यह भी हमारे चर्वी को कम करने में मदद करता है इसके लिए पुदीना रोज खाएं आप पुदीने के चाइब भी पी सकते हैं या पुदीने की चट्नी या राइता बना कर भी ले सकते हैं किसी भी तरह से आप खाएं लेकिन एक वक्त पुदीना जरूर खाए और इन सभी खाने पीना के साथ साथ मित्रों आपको मालूम है रोजाना हमें नियमित रूप से आप योगा कीजिए, एकसरसाइज कीजिए, सुबह साम टहल ये जिस पर की पूर बिवाद नहीं है और इसके शमतकारी का सर आपको देखने को मिलेंगे, जिसके लिए हमारा विडियो अपने कूर वर्क को कर रहा है तरह-तरह के योगा एकसरसाइज को दिखा रहा है आप हमारे अगले वीडियो को देखिए और इसमें बताए हुए खाने पीने को जो आपके सुविधा के अनुसार हो जिसको आपका बोडी रिस्पॉंड बहतर से कर रहा हो उसे आप एक सलाह के रूप में लें और अजमा सकते हैं ये सारे बीस चीज में से बीसो को अपनाने की जरूरत नहीं है आप अपने सुविधा के अमसार एक दो को अपना के देखें संपोर्ण वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद